सद उप्योकता जानियेगा पहले कथा में कहा था च्छिर कर रहा हैं तुम लोगों के पास में गाड़ी है कि नहीं टूविलर फॉरविलर बोलो जम के जम के बोलो जराब सब के पास है टूविलर फॉरविलर है किसी के पास फॉरविलर होगी किसी के पास टूविलर होगी है यहां से जाओ अपने घर के लिए तो यहां बाहर निकलोगे तो इस बहुत बड़ा पानी का नीचे खड़ा है उसमें गटर का पानी भरा हुआ है उस गटर के पानी को तुमारी गाड़ी के पेट्रोल टेंग में डलो गाड़ी चलेगी अरे बोलो जमके नहीं चलेगी गटर के पानी को पचास लाग की गाड़ी में डलो गटर के पानी को नाली के पानी को पच्चिस लाग की गाड़ी में डलो गटर के पानी को नाली के पानी को दस लाग की फोर बिलर गाड़ी में पचास हजार की टूबिलर गाड़ी में जरण डाल कर दिखना, तुम पचास हजार की गाड़ी में, दस लाग की गाड़ी में, पचास लाग की गाड़ी में, जब तुम गटर का पानी नहीं डालते हैं, तो ये करोडों की गाड़ी में, ये गंदा नाली का पानी क्यों डालत ये करोडों की गाड़ी है एक लीवर खराब हो जाता है 20-25-25 लाग देने को तयार खणे हैं लोग बाग लीवर बदल दो साब किटिनी बदल दो साब एक गाड़ी करोडों की परमात्माने दे कर भेजा है इस गाड़ी की कीमत को जिस दिन तुम समझ गए इस गाड़ी की कीमत को तुम एक जरासा दस हजार का मोबाइल पर स्क्रीम गाड़ चलाके चल रहे हो और रोट पर चल रहे हो तो पुलिस वाले बार बार के रहे हैं हेलमेट लगाँ, सीट बेल्ट लगाँ, हेलमेट लगाँ, सीट बेल्ट लगाँ उनका काई का फाइदा, फाइदा तुमारा है, पुलिस का फाइदा नहीं है तुमारे हिलमेट लगाने से, सीट बेल्ट लगाने से पुलिस का फाइदा नहीं है, फाइदा तुमारा है, उसी तरह गटर का पानी नहीं पियोगे, गंदा पानी नहीं पियोगे, नशा नहीं कर तो उसमें तुम्हारा भाइदा है ये गाड़ी नहीं तो बेकार हो जाएगी एक दिन घर पर पड़ी रहेगी उस गाड़ी का कोई मोल तत्व नहीं रहेगा सड़ रही है गाड़ी पलंग पर पड़िये बच्चे ले जाएंगे बिठा कर डॉक्टर को दिखाएंगे लाकर देंगे दवाई वाला दवाई देदेगा सिश्टर तुमको इंजेक्शन लगा देगी पर गाड़ी तो पलंग पर पड़ी है ना क्या काम की वह भंगार की गाड़ी जिसकी कोई कीमत ही नहीं है कि क्या करो कि इस काड़ी की कीमत का